Hello guys, this is Prince और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं class six geography the earth and our habitat का एक टॉपिक चंद्रमा यानी मून। आज हम मून के बारे में जानने वाले हैं। गाइस, हमने मून को अच्छे से समझने के लिए तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है, जैसे कि क्या, यानी इसमें हम जानेंगे मून क्या है, दूसरा कुछ विशेषताएं और फैक्ट। तो चलिए जानते हैं, मून दरअसल एक उपग्रह है। मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया कि उपग्रह क्या होता है। एक ओवरव्यू के लिए आपको बता दूं, उपग्रह एक ऐसा खगोलीय पिंड जो ठीक वैसे ही जैसे ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, किसी ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। समझ रहे हैं आप? यानी एक ऐसा खगोलीय पिंड जो ग्रहों के चारों ओर चक्कर लगाता है उपग्रह कहलाता है। जैसे हम प्रैक्टिकली देखें तो ये सूर्य एक तारा हुआ, ये हुआ पृथ्वी और ये हुआ मून, ठीक है। तो पृथ्वी जो है एक तारे का चक्कर लगा रहा है और मून पृथ्वी का चक्कर लगा रहा है और पृथ्वी एक ग्रह है। यानी ऐसा खगोलीय पिंड जो किसी ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम उपग्रह या सैटेलाइट कहते हैं। और चंद्रमा एक उपग्रह है। अब बात आती है चंद्रमा किस तरह का उपग्रह है। देखिए, उपग्रह दो प्रकार के होते हैं, एक भौतिक उपग्रह यानी नेचुरल सैटेलाइट और एक कृत्रिम उपग्रह यानी आर्टिफिशियल सैटेलाइट, ठीक है। तो भौतिक उपग्रह क्या होते हैं? देखिए, भौतिक उपग्रह वो होते हैं जिन्हें किसी मनुष्य नहीं बन-, ने नहीं बनाया हुआ होता, ठीक है। जैसे कि चंद्रमा, चंद्रमा क्या है? एक नेचुरल सैटेलाइट है। और कृत्रिम उपग्रह वे उपग्रह होते हैं जिन्हें किसी मनुष्य ने यानी साइंटिस्ट ने बनाया होता है अपने उद्देश्य की पूर्ति हेतु। जैसे कि हमारे साइंटिस्ट अंतरिक्ष में जो है अपने सैटेलाइट को भेजते हैं, किस लिए? संचार व्यवस्थाओं को बेहतर करने के लिए, ब्रह्मांड के रहस्यों को खोजने के लिए। तो वो उपग्रह क्या हो जाएंगे? कृत्रिम उपग्रह हो जाएंगे। जैसे I R S, INDOSAT, ठीक है, ऐसे तमाम देशों के अपने सैटेलाइट हैं जो पृथ्वी के कक्षा में स्थापित किए गए हैं। तो ये हुआ क्या पार्ट, यानी हमने जाना कि चंद्रमा क्या है और चंद्रमा के प्रकार, ठीक है। भौतिक उपग्रह यानी हमारा मून, चंद्रमा, कृत्रिम उपग्रह जो देश अपने, अ, संचार व्यवस्था को व्यवस्थित करने के लिए जो है पृथ्वी के कक्षा में स्थापित करते हैं। अब बात आती है विशेषताओं की, यानी अब हम बात करेंगे विशेषताओं में Purnima और अमावस्या की, ठीक है, यानी full moon new moon के बारे में जानने वाले हैं। देखिए, Purnima और अमावस्या क्या होता है? Purnima का मतलब होता है पूर्ण चंद्रमा वाली रात, यानी जिस रात हमें चंद्रमा पूरा दिखाई देता है उसे हम Purnima कहते हैं। और जिस रात हमें चंद्रमा पूरा नहीं दिखाई देता, यानी बिल्कुल भी नहीं दिखाई देता, जिस रात हमें चंद्रमा बिल्कुल भी नहीं दिखाई देता उस रात हम क्या कहते हैं? उस रात को हम कहते हैं अमावस्या यानी new moon. अब ये इसका सिस्टम क्या है, प्रोसेस क्या है, चलिए देखते हैं प्रैक्टिकली। यहाँ पर देखिए, मान लीजिए ये सन है और ये अर्थ हुआ। मैंने आपको बताया कि चंद्रमा जो है पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है, तो ये हुआ चंद्रमा। अब चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। अब एक स्थिति, जैसे चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर 360 डिग्री घूम रहा है, तो एक स्थिति आएगी जब पृथ्वी और चंद्रमा के, पृथ्वी और सूर्य के बीच चंद्रमा होगा, पृथ्वी और सूर्य के बीच चंद्रमा होगा। तो इस स्थिति में क्या होगा कि चूंकि हमने आपको बताया पिछली वीडियो में कि जब किसी ठोस गोल वस्तु पर आप टार्च डालेंगे तो उसके आधे भाग में ही उस टॉर्च की जो है रोशनी पहुंच पाएगी, आधे भाग को ही हम देख पाएंगे, ठीक है, एक स्थान पर बैठकर। तो अब मान लीजिए चंद्रमा हुआ, चंद्रमा पर यहाँ से रोशनी पड़ रही है, तो अब चूंकि चंद्रमा के पास स्वयं की रोशनी तो है नहीं, स्वयं का प्रकाश तो है नहीं, तो वो सूर्य के प्रकाश से चमक रहा है, तो सूर्य का प्रकाश जो है चंद्रमा पर पड़ रही है, तो ये इसके आधे भाग को ही प्रकाशित कर पाता है, बाकी इसके पीछे का जो भाग है वो अंधेरे में डूबा रहता है, यानी उसे डार्क साइड कहते हैं, ठीक है। तो इस आधे भाग में सूर्य का प्रकाश होता है और बाकी भाग में डार्क साइड होता है। अब हम जब पृथ्वी से चंद्रमा को देखते हैं तो हमें बिल्कुल भी चंद्रमा नहीं दिखाई देता, क्योंकि इस जो हिस्सा हमें पृथ्वी की ओर से दिख रहा है चंद्रमा का, वो हिस्से में सूर्य की रोशनी नहीं पहुंच रही। तो इस स्थिति को हम क्या कहते हैं, इस स्थिति को हम कहते हैं new moon, यानी इस स्थिति को हम क्या कहते हैं, new moon. हम इसे हम अमावस्या कहते हैं। अब full moon का कॉन्सेप्ट क्या है, अब मान लीजिए यही चंद्रमा धीरे धीरे जाके यहाँ पर पहुँचा, ठीक है। अब सूर्य की रोशनी जो है चंद्रमा पर पड़ रही है और सूर्य की रोशनी सूर्य की रोशनी इस पर पड़ रही है। अब इस साइड में तो मान लीजिए कि रोशनी जो है इस साइड तो वो डार्क साइड ही है, लेकिन अब क्या हो रहा है, अब स्थिति ये बन रही है कि सूर्य का प्रकाश चंद्रमा पर जितने भाग में पड़ रहा है वो पूरा भाग हमें पृथ्वी से दिखाई दे रहा है, और उस स्थिति इस स्थिति में हमें चंद्रमा का पूरा भाग दिखाई देता है, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम full moon या Purnima कहते हैं, ठीक है। तो मेरे हिसाब से Purnima और Amawasya का कॉन्सेप्ट आप अच्छे समझ गए होंगे। अच्छा, Purnima और Amawasya का कारण क्या है, ये क्यों होते हैं? तो वास्तव में ये सूर्य के प्रकाश का चंद्रमा पर जो प्रभाव पड़ता है उसका परिणाम होता है, ठीक है। जैसे मैंने देखा कि यहाँ पर सूर्य का प्रकाश ही तो चंद्रमा पर प्रभाव डाल रहा है, यहाँ पर भी प्रभाव डाल रहा है, यहाँ पर ऐसे हिस्से में पड़ रहा है जहाँ से पृथ्वी पृथ्वी से नहीं देखा जाता, जिसे पृथ्वी से नहीं देखा जा सकता, और इस स्थिति में चंद्रमा के इस हिस्से में जो है, जिस हिस्से में प्रकाश पड़ रहा है वहाँ से हम पृथ्वी, मतलब पृथ्वी से हम उस चंद्रमा के उस सतह को देख सकते हैं, इसलिए वहाँ पर full moon हो जाता है और यहाँ पर new moon हो जाता है। अब बात करते हैं पृथ्वी का एक चौथाई भाग, यानी चंद्रमा जो है, चंद्रमा पृथ्वी का एक चौथाई भाग है। अगर हम पृथ्वी को चार टुकड़ों, बराबर टुकड़ों में बांटें तो उसका एक टुकड़ा मिलकर एक टुकड़े के बराबर होता है क्या, चंद्रमा, ठीक है। अब बात करते हैं rotation और revolution की, यानी परिक्रमण और परिभ्रमण की। तो बता दूं आपको कि चंद्रमा जो है वो भी रोटेट करता है और रिवोल्यूट करता है, ठीक है। Rotation और revolution वो भी करता है। सत्ताईस दिन में वो rotation भी कर लेता है और revolution भी कर लेता है। उसके rotation और revolution का जो टाइम है वो इक्वल है, यानी वो साथ साथ rotation और revolution कर लेते हैं। और इसी वजह से इसी वजह से हमें चंद्रमा का सदैव एक ही भाग दिखाई देता है। अब बात आती है फैक्ट की।
तो गाइस अगर हम आपसे पूछें कि चंद्रमा इस पृथ्वी से कितनी दूरी पे है, तो क्या आपको पता है? शायद नहीं। दरअसल यहाँ से चंद्रमा की दूरी तीन लाख पचासी हज़ार किलोमीटर, लगभग तीन लाख पचासी हज़ार किलोमीटर है। और चंद्रमा पर अगर हम आपसे बात करें कि चंद्रमा पर सबसे पहले कौन पहुंचा, तो चंद्रमा पर पहुंचने वाला पहला व्यक्ति जो है वो अमेरिका का नील आर्मस्ट्रांग है। 1969 में वहाँ वहाँ पर गया था। अगर अब आपसे पूछे कि इंडिया से ऐसा कौन जो है जो चंद्रमा पर कदम रखा, जिसने चंद्रमा पर पहुंचा, जो चंद्रमा पर पहुंचा, तो वो है राकेश शर्मा। 1984 में वो जो है चंद्रमा की सतह पर उन्होंने कदम रखा। तो गाइस मेरे हिसाब से चंद्रमा का पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी नहीं आया तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम रिप्लाई देने का प्रयास करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए।